Hello friend, this is Monica. आज हम लोग करेंगे वो इस टीना चैप्टर जो हम कर रहे थे मॉड्यूल सिक्स का लेसन नंबर वन, उसका वोकैबुलरी पार्ट एंड उसके बाद जो ग्रामेटिक होगी वो करेंगे। ऑलरेडी हम पार्ट वन में थोड़ा बहुत ग्रामेटिक कर चुके हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम वोकैबुलरी की बात करते हैं कि हमने जैसे कि हमने जाना है कि वो इस टीना का मतलब वेयर इज़ टीना, तो बे अब टीना कहाँ पर है, यानी कि कोई जगहों के नाम हमें बताने पड़ेंगे। टीना कैफ़े में है, रेस्टोरेंट में है, म्यूज़ियम में है, तो वो जगहें क्या होती हैं और उनके आर्टिकल क्या होते हैं वो हमें पता होने चाहिए। तो सबसे पहले मैं जो आर्टिकल लिख रही हूँ वो देयर वाली चीज़ों के लिख रही हूँ, देयर, ठीक है। पहला देयर बानहॉफ, देयर बानहॉफ, जो बानहॉफ होता है वो देयर होता है। देयर पार्क, पार्क भी देयर होता है। देयर सुपरमार्ट, सुपरमार्ट भी देयर होता है। देयर मीडिया मार्क्ट, जहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक्स का सामान मिलता है, Median Markt, right, der Median Markt. Der Blumenladen, Media Markt की स्पेलिंग थोड़ी सी गलत हो गई, Media Markt. Der Blumenladen, der Bioladen, right. Der Bahnhof, der Park, der Supermarkt, der Mediamarkt, der Blumenladen, der Bioladen, right. ये देयर वाले वर्ड हैं। अब हम इनका मतलब क्या होता है वो बता देती हूँ। मतलब होता है बानहॉफ मतलब स्टेशन, प्लेटफॉर्म या स्टेशन, रेलवे स्टेशन वगैरह। पार्क मतलब पार्क, सुपरमार्ट मतलब सुपरमार्केट, मीडिया मार्केट मतलब इलेक्ट्रॉनिक्स मार्केट जहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक का सामान मिलता है। ब्लूमन लाडन मतलब फ्लावर शॉप, बियो लाडन मतलब बायो शॉप। क्लियर है? ये देयर वाले वर्ड्स हैं जहाँ पर हम जाते हैं। कोई और वर्ड भी ये ध्यान आता रहेगा, मैं आपको बताती जाऊंगी, राइट। एक होता है प्लाट्स भी यूज़ होता है, जैसे देयर, कोई भी नंबर नाम लिया, जैसे देयर जॉर्जन प्लाट्स, प्लाट्स मतलब प्लेस, तो मैं इसका मतलब लिख देती हूँ कि ये जो प्लाट्स होता है इसका मतलब प्लेस होता है, ठीक है। ये नाम कुछ भी हो सकता है, तो जॉर्जन प्लाट्स, क्लियर है, प्लेस हो गया, तो इसका आर्टिकल भी देयर होता है। तो बेसिकली देयर किन किन का होता है, जिसमें पीछे मार्क लगता है वो देयर होते हैं, तो मार्क्ड और सुपर मार्क्ड ये हो गया। जहाँ लार्डन होता है वो भी देयर होता है, तो ब्लूमन लार्डन हो गया, बियो लार्डन वो देयर हो गया। प्लाट्स देयर होता है, तो कोई भी, जैसे हमारे यहाँ नेहरू प्लेस होता है तो नेहरू प्लाट्स, तो प्लाट्स वाले देयर, बाकी बानहॉफ और पार्क आपको याद करने पड़ेंगे। क्लियर है, ये इनके मतलब हो गए। अब हम दी वालों पे आते हैं। दी, दी वाले बहुत सारे हैं, तो हम एक एक करके सारे करते जाएंगे। पहला है दी, नाउन कैपिटल में लिखने हैं, दी कॉन्डी टोराई, ठीक है, दी बांक, दी किर्श, दी पिजेरिया, दी पोस्ट, दी आइसडियला, दी स्प्राखशूला। क्लियर है? और भी वर्ड्स हैं। दी बेकराय, दी बुकहांडलुंग, दी क्लाइडर बुटीक, दी मैट्सकेराय, दी हाल्टस्टेला, दी डिस्को। अभी मीनिंग भी बताऊंगी इनके, बट जितने नए वर्ड्स हैं पहले हम देख लेते हैं। दी आपोथेकर, राइट। ये और भी वर्ड्स हैं हमारे पास। दी आम्पल, दी कोई भी स्त्रास है, जैसे ब्रेस्ट स्त्रास, ये तो कोई भी नाम हो सकता है, ब्रेस्ट वहाँ के ड्रामा प्ले राइट के का नाम है। ब्रेस्ट स्त्रासा, तो जो स्त्रासा होता है उसका एंडिंग वो उसका आर्टिकल दी होता है, right. The telephone seller, telephone seller, right, the telephone seller. I think हमने बहुत सारे वर्ड्स कर लिए हैं। तो ये हमारे जो वर्ड्स थे ये दी वाले हैं, इनके पहले मैं मीनिंग लिख देती हूँ। कॉन्डिटोराय होता है केक शॉप, जहाँ पर केक मिलते हैं। बांक मतलब बैंक, किर्श मतलब चर्च, पिज़ेरिया मतलब पिज़्ज़ा हट, पोस्ट मतलब पोस्ट ऑफिस, आइस डीएल आइसक्रीम पार्लर, स्प्राक मतलब लैंग्वेज स्कूल, या कोई भी स्कूल होगा तो शूल हो गया। बेकर आए बेकरी, जहाँ पर ब्रेड मिलते हैं। Buchhandlung book shop, Kleider boutique cloth shop, Metzgerei meat shop या butcher house, Haltestelle bus stand, bus stand, disco disco, Apotheke medical store, Ampel traffic light, Straße street, telephone seller telephone booth, right. तो ये हमारे वर्ड्स हैं। तो इनको याद करने का तरीका क्या है कि दी वाले हमें कैसे पता चलेंगे? जितने भी ई एंडिंग वाले होते हैं वो दी होते हैं 95%। तो ये जैसे किर्श हो गया, आइस डी एल हो गया, राइट, हाल्टस्टेला हो गया, अपोतेका हो गया, तो ये दी एंडिंग वाले, स्त्रास हो गया, टेलीफोन सेला हो गया, जितने भी ई एंडिंग वाले हैं वो दी होगा। तो पहला क्या ढूंढना है हमें? ई एंडिंग। तो जितने भी ई एंडिंग वाले होंगे वो दी होंगे, ठीक है। जितने भी दो वॉवल पे एंड होंगे वो भी दी होंगे, जैसे कॉन्डिटोराय, पिजेरिया, ये तो ई एंडिंग वाला हो गया आपका, मैच के राय, बेकर आए, दो वॉवल पे एंड होने वाले, तो टू वॉवल पे एंड होने वाले। यहाँ मैं लिख भी रही हूँ कि आपको याद रहे, दो वॉवल पे एंड होने वाले। नेक्स्ट जो यू एन जी पे एंड हो, जैसे ये दो वॉवल पे एंड होने वाला, बुक हांडलुंग, ये दो यू एन जी एंडिंग वाले भी दी होते हैं, तो यू एन जी, ठीक है। नेक्स्ट क्लियर है। अब जो बचा हमारा बचा bank, Ampel, disco, post office, right. इसको याद करने का तरीका आप ये समझिए, कहानी बना लीजिए। मेरे स्कूल के पास में, ये स्कूल है, के पास में एक पोस्ट ऑफिस है, एक बैंक है, और बैंक जो है वो बैंक के पास डिस्को है और वो ट्रैफिक लाइट के पास है। तो मैंने क्या बोला, एक स्कूल है, देन एक पोस्ट ऑफिस है, देन एक बैंक है, ये सारी चीज़ें एक साथ हैं, साथ में डिस्को है और ये ट्रैफिक लाइट के पास है, एम्पल के पास। और शूला का आर्टिकल हमें पता ही है कि दी होता है, तो इन सब का आर्टिकल भी दी, यानी कि school, post office, bank, traffic light सब एक जगह है, सबका आर्टिकल दी हो गया। तो दी वाले याद हो गए, ये हमें देर वाले याद हो गए कि मार्क्ड, लार्डन, प्लाट्स देर होते हैं, इसके अलावा बानहोफ और पार्क बचा, राइट। ई एंडिंग वाले, ई एंडिंग वाले दो वोवल पे एंड होने वाले, यू एन जी एंडिंग वाले दी होते हैं। उसके अलावा हमने एक कहानी कर ली, स्कूल के पास पोस्ट ऑफिस है, पोस्ट ऑफिस के पास बैंक, बैंक के पास डिस्को है, ट्रैफिक लाइट के पास है, तो सारे दी हो गए। तो ये दी वाले वर्ड्स याद हो गए। अब दास पे बात करते हैं। दास, तो पहला है दास Kaufhaus, then das Parkhaus, das Café, das Kino, das Museum, museum बोलते हैं इंग्लिश में या म्यूजियम बोल देते हैं, दास रेस्टोरेंट, दास होटल। क्लियर है। दास Gemüsegeschäft, दास गेम्यूज़ेगेशेफ्ट, राइट। तो ये हमारे जो हैं ये दास वाले हैं। इनको याद करने का तरीका, जितने भी हाउस वाले होते हैं वो दास होते हैं, ठीक है। हाउस वाले क्या होते हैं हमारे, दास होते हैं। तो पार्क हाउस, काउफ हाउस, ये दास हो गए, ठीक है। अब जितने भी एंटरटेनमेंट वाली जगहें होती है, कीनो, म्यूजियम, रेस्टोरेंट, होटल, एक साथ जाते हो ना, ये सारे कफ, कैफेटेरिया, ये सब दास हैं। और गेशेफ्ट हमारा दास होता है, तो इसलिए गेम्यूज़ गेशेफ्ट दास। इनके मतलब क्या है वो लिख देती हूँ। काउफ हाउस मतलब मॉल, पार्क हाउस मतलब पार्किंग प्लेस, कैफ़े मतलब कैफेटेरिया, कीनो मतलब सिनेमा हॉल, म्यूज़ियम मतलब म्यूज़ियम, रेस्टोरेंट मतलब रेस्तरा, रेस्तरो, रेस्टोरेंट, होटल मतलब होटल स्टे करने वाला, गेम्यूज़ गेशेफ्ट मतलब वेजिटेबल शॉप। तो गेशेफ्ट भी शॉप होता है और लार्डन भी, पर गेम्यूज़ लार्डन नहीं होता, गेम्यूज़ गेशेफ्ट होता है। क्लियर है? तो ये हमारे वोकैबुलरी पार्ट था जो हमें याद करना है। तो इन सब के आर्टिकल हमें पता होने चाहिए। अब देखिए, अब grammar पार्ट क्या आता है। Grammar पार्ट ये कहता है, grammar पार्ट ये कहता है कि ये जो हमने कर लिए, जब हमारे वोकैबुलरी हमें याद हो जाएगी, सबसे पहले आपको ये वोकैबुलरी याद करनी है। देर वाले वर्ड्स कौन से हैं, दी वाले वर्ड कौन से हैं, एंड दास वाले वर्ड कौन से हैं। तो grammar हमें ये कहती है कि अगर क्वेश्चन वो में है, अगर क्वेश्चन वो में है तो आंसर हमेशा प्रेपोजिशन प्लस डाटिव आएगा। अगर आपसे क्वेश्चन, क्वेश्चन वो में पूछा जा रहा है तो आंसर में हमेशा जो भी आप बोलेंगे प्रेपोजिशन प्लस जो ऑब्जेक्ट होगा वो डाटिव आएगा, ठीक है। डाटिव मतलब जो देयर वाली चीज़ें हैं वो देम में कन्वर्ट हो जाएंगी, जो दी वाली चीज़ें हैं वो देयर में कन्वर्ट हो जाएंगी, और जो दास वाली चीज़ें हैं वो भी देम में कन्वर्ट हो जाएंगी। यानी कि ये दो तो सेम ही हो गए, देयर और दास वाली चीज़ें देम में कन्वर्ट हो जाएंगी, दी वाली, दी वाली किस में चेंज हो जाएंगी, देयर में, ठीक है। तो देयर और दास तो देम में कन्वर्ट हो गया, दी देयर में। यानी कि अगर हमें किसी ने पूछा वो इस टीना, टीना कहाँ है, आपने बोला टीना इस्ट फोर, फोर प्रपोजिशन आ गई। अब इसके बाद जो आएगा डाटिव में आएगा। तो अगर मुझे बोलना है जैसे ये दास काफ़े है कि कैफ़े में के सामने है, तो दास किस में कन्वर्ट हो जाएगा, देम में। तो फोर देम कफ़े, क्लियर है? टीना कहाँ है? कैफेटेरिया के सामने है, तो फोर देम कफे। तो प्रेपोजिशन, जैसे मेरी प्रेपोजिशन लगी, ऑब्जेक्ट मेरा डाटिव लगेगा, ये मैंने अभी किया है। क्लियर है? तो ये हमारा जो है ये किसमें, देयर हमारा देम में कन्वर्ट हो जाएगा, दास भी देम में और दी देयर में, बस ये हमें पता होने चाहिए। क्लियर है? और ले लेते हैं, जैसे एक सेंटेंस लिया, वो स्टेट राहुल, राहुल कहाँ खड़ा है, जैसे आपने बोला है वो गाड़ी के साथ में खड़ा है, तो राहुल स्टेट नेबन, नेबन मतलब साथ में, देम आउटो, आउटो दास होता है, देम में कन्वर्ट हो गया, राइट। दास किस में कन्वर्ट हो गया? देम में, क्योंकि क्या हुआ, आपकी प्रेपोजिशन आई तो ऑब्जेक्ट क्या आएगा? Dative, subject verb, right. Object dative क्यों है? आपकी प्रेपोजिशन ये है, ये नेबन। क्लियर है आपका? ये समझ में आया? ये आपसे पूछा जाएगा कि स्टे, stefan कहाँ है, टीना कहाँ है। अब इसके अंदर और grammar पार्ट क्या है, तो आपसे पूछा जाएगा वो काउफ्ट मान, वो काउफ्ट मान गेम्यूज़, इंसान गेम्यूज़ कहाँ खरीदता है। अब वो में क्वेश्चन है, वो में क्वेश्चन है मतलब कहाँ खरीदता है, वन, वन मतलब मान होता है यहाँ पर वन, गेम्यूज़ मतलब वेजिटेबल। अब कहाँ खरीदते हैं? गेम्यूज़ के शेफ्ट में, इन दी गेम्यूज़ के शेफ्ट। तो अब क्वेश्चन क्या बनाओगे, वो में क्वेश्चन है तो आंसर किस में आएगा? डाटिव में। तो मान काउफ्ट गेम्यूज़ इन, इन, अब गेम्यूज़ के शेफ्ट क्या होता है? गेम्यूज़ के शेफ्ट हमने किया था दास गेम्यूज़ के शेफ्ट, तो ये क्या हो जाएगा? इन देम गेम्यूज़ के शेफ्ट। क्लियर है? इन देम गेम्यूज़ गेशेफ्ट। अब ये जो इन देम है ना, इसको शॉर्ट फॉर्म करके मैं इम भी लिख सकती हूँ, यानी कि कहने का मतलब ये है इन देम, जो आपका इन देम है ना, उसका शॉर्ट फॉर्म इम भी होता है, तो मैं इम भी लिख सकती हूँ। तो मान काउंट गेम्यूज़ इन इम गेम्यूज़ के शेफ्ट, इस तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं। तो अब जैसे फॉर एग्जांपल आपसे पूछा गया वो काउफ्ट मान ब्रॉट, ब्रेड कहाँ खरीदेगा इंसान? तो आप आंसर में क्या बोलेंगे? मान काउफ्ट ब्रॉट, कहाँ खरीदेंगे? बेकरी में। इन, अब दी बेकर आए होता है तो क्या हो जाएगा यहाँ पर? देयर बेकर आए। दी बेकर आए होता है ना, दी किसमें चेंज हो गया? देयर में। तो हमने ये जो सीखा ही है, देयर और दास किसमें चेंज हो जाता है? देम में। और दी किसमें चेंज हो जाता है? देयर में। तो हमने किसमें चेंज कर दिया? देयर में। Man kauft Brot in der Bäckerei. Clear है? एक और, वो काउफ्ट मान ब्यूशर, इन, इंसान किताबें कहाँ खरीद सकता है? तो आप क्या बोलोगे? Man kauft Bücher in der Buchhandlung. Buchhandlung die होता है, दी किसमें कन्वर्ट हो गया? देयर में। तो in der Buchhandlung. Man kauft Bücher, किताबें खरीद सकता है इन देयर. अब ये आप सोचोगे इन देयर का शॉर्ट फॉर्म नहीं है, इन देयर का शॉर्ट फॉर्म नहीं है, सिर्फ इन प्लस देम का होता है, राइट। इन प्लस देम का शॉर्ट फॉर्म इम होता है, इन देयर का नहीं होता। तो दी बुखांडलुंग किसमें चेंज हो गया? देयर. तो बेसिकली आपको सिर्फ आर्टिकल याद करने हैं कि दी वाले कौन से, दी वाले हमें पता ही चल जाते हैं, यू एन जी एंडिंग वाले, बेकर आए वाले, या डबल वॉवल पे एंड वाले, तो हमें पता है दी, तो दी किसमें चेंज हो जाता है? देयर में, राइट। जब हम आंसर बनाते हैं प्रपोजिशन के साथ लगाते हैं तो man kauft Bücher in der Bäckerei। तो इस तरह से आप सेंटेंसेस बना सकते हैं। अब मैं सीधा आ, कि मेरे को बोलना है, आ, जैसे फॉर एग्जांपल मीट कहाँ खरीद सकते हैं या चिकन कहाँ से खरीद सकते हैं या शिंकन, तो man kauft Schinken in der Metzgerei. मैंने क्वेश्चन नहीं लिखा, सीधा वो काउफ्ट मान शिंकन, शिंकन होता है हैम, तो man kauft Schinken in der Metzgerei. Metzgerei die होता है, दी किसमें कन्वर्ट हो गया? देयर में। मतलब आपको सिर्फ डाटिव में चेंज करना है, यही इसी चीज़ के आपको मार्क्स मिलेंगे। क्लियर है? एक क्वेश्चन ये आएगा आपका डेफिनेटली एग्जाम में, राइट। एक क्वेश्चन ये आ सकता है कि ये चीज़ें कहाँ मिलती हैं, जैसे गेल्ड होल्टमान आपसे कुछ सेंटेंसेस पूछेगा, पिज़्ज़ा गिफ्टेस, पिज़्ज़ा कहाँ मिलता है, आपको फिल करना है। पिज़्ज़ा गिफ्टेस मतलब पिज़्ज़ा कहाँ मिलता है? इन देयर पिज़ेरिया, ये आपको फिल करना है, इन देयर पिज़ेरिया। या गेल्ड होल्टमान मतलब पैसे कहाँ से निकालते हैं? इन देयर बैंक, राइट। ये आपसे पूछ सकते हैं। Sprachen lernt man, लैंग्वेजेस कहाँ सीखते हैं? लैंग्वेज स्कूल में, इन देयर। अब ये इन इन क्यों आ रहा है? क्योंकि इसके अंदर ही तो लेंगे, इन देयर Sprachschule। Schule दी होता है, दी किस में कन्वर्ट हो गया? देयर में, ठीक है। और जैसे फिल्म, फिल्म्स कहाँ लगी होती हैं? Gibt es in dem Kino। Kino das होता है, दास देम में कन्वर्ट हो गया, इन देम कीनो। Autos parkt man in dem Parkhaus। अब पार्क हाउस दास होता है, दास किस में कन्वर्ट हो गया? देम में। फिल्म कहाँ होती है? कीनो में, दास देम में कन्वर्ट हो गया, दी देर में, दी देर में, दी देर। पिजेरिया दी होता है, देर में कन्वर्ट हो गया। तो हमें सबसे पहले आर्टिकल पता होनी चाहिए इन सब के। दो, एक वॉवल ई एंडिंग पे एंड होने वाले, दो वॉवल पे एंड होने वाले दी होते हैं, तो देर में चेंज हो गया, राइट। क्लियर है? और भी सेंटेंसेस हैं, तो इस तरह से आप ऐसे करेंगे। जैसे आउस्टेलुंगन, आउस्टेलुंगन होती हैं आपकी एग्जीबिशन, कहाँ होती है? म्यूज़ियम में, इन देम म्यूज़ियम, क्योंकि म्यूज़ियम का आर्टिकल दास होता है तो देम में कन्वर्ट हो गया। क्लियर है? इस तरह से आप कर सकते हो। कुखन काउटमान, केक कहाँ मिलेगा? इन देर कॉन्डिटोराय, इन देर कॉन्डिटोराय। बताओ इन देयर क्यों आए यहाँ, देयर क्यों आए? क्योंकि दी कॉन्डिटोराय होता है, राइट। दास म्यूजियम होता है, देम में कन्वर्ट हो गया। क्लियर है? इस तरह से आप कर सकते हो। एक आपका एग्जाम में क्वेश्चन आता है, वो लीक्ड दास काउफ हाउस, वो लीक्ड दास काउफ हाउस, कि काउफ हाउस कहाँ पर है। जैसे कोई मैप दिया हुआ है, मान लो ये मैप है आपका, ये आपको मैप दिया हुआ है, तो इसमें एक बिल्डिंग है, फिर एक बिल्डिंग है, फिर एक बिल्डिंग है, फिर एक बिल्डिंग है। तो अब मैंने आपसे पूछा, ये जैसे मैप दिया हुआ है आपको, ठीक है, और अब हमने मेंशन कर दिया ये आपका काउफ हाउस है, ये बेकर आए है, ये कॉन्डिटोराय है, ये बुकहांडलुंग है, राइट। और ये रास्ते जा रहे हैं, ठीक है, ये रास्ते जा रहे हैं इस तरह से। ये चर्च है, ये आप कुछ भी मान लीजिए, ठीक है। ये पार्क हाउस है, ये बुकहांडलुंग है, ये आइस डी है, ये पोस्ट ऑफिस है, ये शूला है। जैसे अलग अलग चीज़ें हैं। क्लियर है। ये म्यूज़ियम है और ये मार्केट है। मैंने शॉर्ट फॉर्म में ऐसे करके कुछ भी लिख दिया। अब मैंने पूछा कि काउफ हाउस कहाँ पर है। जो लीक्ड होता है ना उसका मतलब होता है सिचुएटेड, और वो मतलब वेयर, तो कहाँ पर सिचुएटेड है आपका मॉल। और मैंने बताया था वो में क्वेश्चन होता है तो आंसर किस में आता है, डाटी में। तो हम क्या बोलेंगे, अब जैसे मुझे बोलना है काउफ हाउस इसके सामने है, तो हम आंसर में क्या बोलेंगे, das Kaufhaus liegt vor der Bank, bank के सामने। अब मान लेते हैं ये बैंक है आपका, तो बैंक के सामने फोर देयर बैंक, दी बैंक होता है ना, देयर में कन्वर्ट कर दिया तो डाटी में आएगा। इस तरह से बता सकते हो। अच्छा, ये जो स्ट्रीट होती है ना, अगर मैं बोल रही इस स्ट्रीट पर है, जैसे ये कोई स्ट्रीट होगी तो इसके लिए आता है, आगे आप बोल सकते हो इन देयर जॉर्जन स्त्रास। स्त्रास के लिए यहाँ पर हम ऑन रोड बोलते हैं या इन बोलते हैं कि इस रोड पर है, तो स्त्रास दी होता है, दी देर में कन्वर्ट हो गया, तो क्या बोलेंगे, इन देयर जॉर्जन स्त्रासा फोर देयर बैंक, बैंक के सामने इस स्ट्रीट पर है। मान लीजिए अब मैं पूछती हूँ आपसे, वो liegt die Eisdiele, ice cream parlour कहाँ पर है, तो आप आंसर में क्या बोलेंगे, दास आइस डीएल लीक्ड। अब जैसे ये आइसक्रीम पार्लर है, ये पोस्ट ये या तो पोस्ट ऑफिस के सामने समझ लो, है ना, तो vor der post, post office के सामने। अब मैं बोलना चाहती हूँ stefan प्लाट्स पे है, अब मैं प्लाट्स यूज़ करना चाहती हूँ तो वहाँ पर हम अन यूज़ करते हैं, अन देम stefan प्लाट्स। जैसे हम इंग्लिश में नेहरू प्लेस नहीं बोलते, प्लाट्स देयर होता है, देम में कन्वर्ट हो गया। क्लियर है। तो अगर वो है प्लाट्स है तो अन आएगा, स्ट्रीट है तो ये आएगा। और इसका जो शॉर्ट फॉर्म होता है ना उसको अम बोलते हैं, राइट। तो आप क्या बोलोगे, स्ट्रीट के लिए आता है इन देयर स्त्रासा, कोई भी नाम हो सकता है, और प्लाट्स के लिए आता है अम, कोई भी नाम हो सकता है, और प्लाट्स आ जाएगा पीछे, ठीक है। अगर उस प्लेस पर है, जैसे नेहरू प्लेस बोलते हैं, और स्त्रासा मतलब उस स्ट्रीट पर है। क्लियर है। तो इस तरह से आप बता सकते हो कि कौन सी चीज़ कहाँ सिचुएटेड है। क्लियर है आपको इतना?
अब next grammar part, next grammar part है आपका कि आपसे इनडायरेक्ट फ्रागा पूछ सकते हैं। इनडायरेक्ट फ्रागा, इनडायरेक्ट मतलब इनडायरेक्टली पूछना। अब डायरेक्ट हो गया, जैसे मैंने पूछा वो इज टीना, टीना कहाँ है, ठीक है, ये डायरेक्ट है। अब मैं आपसे इनडायरेक्टली पूछूं तुम्हें पता है कि टीना कहाँ है, do you know where is Tina, तो वहाँ पर हम डू यू नो को हमने विसन कॉन्जुगेशन की थी, याद है, इश वाइस, हमने एक विसन की कॉन्जुगेशन की थी, हमारी वर्ब थी विसन और हमने कॉन्जुगेशन की थी इश वाइस दू वाइस्ट एर जी एस वाइस wir sie sie wissen and ihr wisst। Clear है, ये कॉन्जुगेशन की थी ना। अब इनडायरेक्ट फ्रागा बनाने के लिए ये यूज़ होगी। तो जैसे मैंने पूछा तुम्हें पता है, तो मैं क्या बोलूँगी, वाइस दू, वाइस दू हो गया मतलब क्वेश्चन, डू यू नो। अब मुझे इसको इनडायरेक्टली क्वेश्चन पूछना है तो यही क्वेश्चन आएगा, बस वर्ब एंड में आ जाएगी। वो टीना इस्त, कि टीना कहाँ है, ये क्वेश्चन बनाया बट इनडायरेक्टली बनाया। और डायरेक्ट क्वेश्चन क्या बनता, वो is Tina, this is direct question. Where is Tina, indirect में वर्ब एंड में आ जाती है। वाइस डू, वाइस डू मतलब do you know where is Tina, do you know where is Tina, कि टीना कहाँ है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब जैसे एक क्वेश्चन है, डायरेक्ट क्वेश्चन है, वो liegt das Kaufhaus, where is the Kaufhaus. अब मैं आपसे पूछूँ तुम्हें पता है कि काउफहाउस कहाँ पर है, तो मैं क्या बोलूँगी, वाइस दू वो दास काउफहाउस लीक्ड, ये कहाँ पर है। तो आप आंसर दे सकते हो या इश वाइस दास, या इश वाइस दास, दास काउफहाउस लीक्ड या एस लीक्ड, दास काउफहाउस लीक्ड फोर देम, फोर देम पार्क हाउस, पार्क हाउस के सामने है, ठीक है, in front of the Parkhaus. तो आपने क्वेश्चन क्या पूछा इनडायरेक्टली, ये क्वेश्चन पूछा वाइस डू, तुम्हें पता है कि काउफहाउस कहाँ पर है, तो ये इनडायरेक्ट क्वेश्चन है। आपने आंसर बोला या इश वाइस दास, हाँ मुझे पता है, दास काउफहाउस ये लीक्ड फोर देम पार्क हाउस। क्लियर है।
ये इस तरह से आप इनडायरेक्ट Frage पूछ सकते हैं। क्लियर है? Wo liegt das Kaufhaus weißt du wo das Kaufhaus liegt या ich weiß dass das Kaufhaus liegt vor dem Kino। तो ये wissen आपकी वर्ब यूज़ होगी, wissen का मतलब डू यू नो। क्लियर है? एक हमने की थी treffen वर्ब। Treffen का मतलब होता है टू मीट। इसकी कॉन्जुगेशन भी हमने की थी ऑलरेडी, मैं आपको बता चुकी हूँ। ठीक है जी, तो ये फर्स्ट वाली वीडियो देखना, आपको आइडिया लग जाएगा। मैं सीधा क्वेश्चन पूछती हूँ, तो क्वेश्चन पूछते हैं treffen wir uns, क्या हम लोग वहाँ मिल रहे हैं? Treffen wir uns vor dem Kino, कीनो के सामने मिल रहे हैं। तो आप क्या बोलोगे? Ja wir treffen uns vor dem Kino। ठीक है, अब आप पूछोगे ये uns कहाँ से आया, तो आप बस आप भी इसको रट लो, ये रटने वाला पार्ट है कि अगर wir लगाया है, wir में क्वेश्चन या आंसर है तो wir treffen uns आएगा, और sie आया है या दे वाला ये कुछ भी तो वहाँ sich आएगा। अब क्यों आएगा ये आगे की grammar अभी समझ में नहीं आएगा। Wir के साथ uns, sie के साथ sich, और अभी कोई दिमाग नहीं लगाना, यही क्वेश्चन आएंगे। ठीक है, तो जैसे wir treffen uns vor dem Kino, हम लोग कीनो पे मिलेंगे, कीनो के सामने मिलेंगे, या sie treffen sich, वो लोग मिलेंगे in dem Café, कैफेटेरिया में मिलेंगे। क्लियर है? तो क्वेश्चन आ सकता है treffen wir uns vor dem Kino, क्या हम लोग कीनो में मिलेंगे, के सामने मिलेंगे, या wir treffen uns vor dem Kino, right. या क्वेश्चन हो सकता है wo treffen wir uns, वो वो मतलब हम कहाँ मिलेंगे, wo treffen wir uns, हम लोग का देखो वो में क्वेश्चन आ गया, आंसर उसमें आएगा, तो आप क्या बोलोगे wir treffen uns, हम लोग मिल रहे हैं vor der Eisdiele, ice cream parlour के सामने। क्लियर है? तो इस तरह से आपके क्वेश्चन आ सकते हैं कि या तो Ja nein Frage treffen wir uns vor dem Kino, कीनो के सामने मिल रहे हैं, या wo treffen wir uns, हम कहाँ मिल रहे हैं, wir treffen uns vor der Eisdiele। Clear है? इस तरह से ये आपका जो हमने grammar किया है ये इस तरह से यूज़ होगी। बाकी हम इसके आगे का जो पार्ट है उसमें थोड़ा सा और पैराग्राफ्स वगैरह पढ़ेंगे जो बुक के अंदर है, एंड देन देखेंगे। आई होप आपको समझ में आया होगा। Thank you very much.